आप सोचके देखे कि कोई एक छोटा सा पत्ता आपकी कितनी सारे भीमारियों को दूर कर सकता है पीपल के पेड़ को भारती संस्कृती में बहुत ही जादा महतव दिया गया है धार्मिक दृष्टी से या फिर ओषदिय गुणों की दृष्टी से भी इसको बहुत ही जादा महतवरुन माना गया है सनातन हिंदु धरम में पीपल को विष्णु का निवास्थान माना गया है और यही कारण है कि हिंदु लोग इसकी पूजा करते है गवान भुद्ध ने पीपल के पेड़ के नीचे बैठकर ही ग्यान पराप्त किया था आपको पूरे भार्त वर्स में मिल जाएंगे पाउ में या फिर जो सहरों में बड़े-बड़े पारक हैं उनके अंदर आपको पीपल के पेड़ के बड़े-बड़े वरिक्ष देखने को मिल जाएंगे पीपल की चाल हो पीपल के पत्ते हो या इसके फल हो सभी का जो है ओशदियों की तृष्टी से बहुत ही ज्यादा मैतव है और सभी को ओशदियों के रूप में इस्तिमाल किया जाता है तो आज हम आपको धार्मिक मैतव नहीं बलकि इसके ओशदिये गुनों के बारे में आज इस वीडियो में बताएंगे और यहां पर आज हम आपको पीपल के पत्तों के बारे में बताएंगे आप सोच के देखे कि कोई एक चोटा सा पत्ता आप कितनी सारे बीमारियों को दूर कर सकता है। सबसे पहले फाइदे की बात करते हैं। पीपल के पत्तों का जो सबसे पहला फाइदा है वो है आपके पाचन तंत्र के लिए। हमारे डाइजस्टिव सिस्टम को दुरस्त रखने के लिए हमें कुछ एंजाइम्स की जरूरत होती है। रिसर्च के अनुसार ये पता चला है कि पीपल के पत्तों में कुछ ऐसे एंजाइम्स और मिनरल कंपाउंट्स होते हैं जो आपको कॉंस्टिपेशन, अलसर और लूज मोसन से बचाते हैं। तो दोस्तों अगर आपका पाचन तंत्र खराब रहता है और आप बार बार पेट की वज़े से आपको प्रोब्लम होती है तो आप आज से ही पिपल के पत्तों की चाय बना कर पीना शुरू कर दीजिए पिपल के पत्तों को उबाल कर और उसकी चाय बना कर अगर आप पिएंगे तो आप कॉंस्टिपेशन, अलसर और जो लूज मोसन जैसी गंभीर समझे हैं आप उनसे बचे रहेंगे तो पिपल के पत्तों का अगला जो फाइदा है वो है आपके हर्ट के लिए हमारे हर्ट को हेल्थी रखने के लिए कोलेस्टोल का एक बहुत बड़ा रूल है पिपल के पत्ते हमारे बैट कोलेस्टोल को कम करने में मदद करते हैं अगर आप पीपल के पत्तों को उबाल कर उनकी चाय हर रोज पीते हैं तो आपके श्रीर के अंदर फ्री रेडिकल्स का असर कम होता है और आपके जो नसों में सुजन है उसको कम करने में बहुत ही ज़्यादा मदद आपको मिलती है साथ-साथ आपका जो ब्लड प्रेशर है वो मेंटेन रहता है तो इन सबी चीजों के साथ-साथ आपके जो हाट है उसकी हेल्थ इंप्रूव होती है आपके हट के अंदर व्लोकेज और जो हाट टैक का खतरा है वह बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है तो दोस्तों आप हर रो इसी गुन के कारण यह जो है बड़े हुए शूगर लवल को कम करें में काफी मदद करता है तो तो अगर ऐख एक डायमिटिक पेशिंट और अपने बड़े हुए शूगर लेवल को नेच्रेल त्रीके से कम करना चाता है तो इसमें आपके ब्ल के बतओ बहुत ही काम आ सक या फिर बेडी सीग्रेट बहुत ही जादा पीने की वज़े से जी लोगों को अस्तमा जैसे प्रोब्लम हो जाती है उनके लिए पीपल के बत्ते बहुत ही जादा फाइदेमंद सावित होते हैं पीपल के पत्तों के अंदर एक्सपेक्टोरेंट प्रोपर्टी होती है इस रोग में करें लिएक्ट। सरीर में विभिन किरियाओं के दौराँ कुछ हरुना कार्क प्रोडक्ट उत्पन होते हैं और ये जो प्रोड़क्ट होते हैं हमारे partir की टॉक्सिक्टिक को बढ़ा देते हैं हमारे से अन्काल और कि शो कअंब जाती है और इनकी वज़े से हमारे श्रीर में कई सारे बिमारियां उत्पन हो जाती है आगे चगर आप पीपल के पत्तों को उबाल कर उनकी चाय बना कर पीते हैं तो यह पीपल के पत्तों की जो चाय होती है यह टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में काफी मदद करती है और आप के श्रीर की जो toxicity है वो बहुत ही अच्छी तरीके से कम हो जाती है और आप कई छोटी-छोटी बीमारियों से बचे रहते हैं छोटे-छोटे infection से आप बचे रहते हैं दोस्तों, पीपल के हमारे दिमाग के लिए हमारे ब्रेन के लिए भी बहुत ही जादा फाइदे होते हैं पीपल का जो पत्ता होता है वो हमारे मेंटल हैल्थ के लिए भी बहुत ही जादा इंपोर्टेंट होता है पीपल का जो पत्ता होता है वो हमारे ब्रेन के लिए एक ब्रेन टोनिक का कारिय करता है ये हमारे यादास्त को बढ़ाता है और पीपल के पत्तों का जो उबाल कर अगर हम इसकी चाय बना कर पीते हैं तो ये हमारे यादास्त को बढ़ाने के साथ साथ हमारे जो दिमाग की नसे होते हैं, ब्रेन की जो नसे हैं, उनको मजबूत करता है ओवराल पीपल के जो पत्ते होते हैं वो हमारे ब्रेन की कारिक शम्ता को बढ़ाते हैं हमारे जो ब्रेन की नसे हैं उनको मजबूत करके एक हमारी जो कारिय परनाली है दिमाग की उसको दूरस्त रखने में हमें काफी मदद करते हैं दोस्तों इसके अलावा भी पीपल पत्तों के बहुत सारा हैं seinen पादे मन थाओन होते हैं अगर आप प्यपल पत्तों की चाई वे चाह पीना चाहते है तो उसके लिए सबसे पहले आप ए गिलास पानी किसी बरतन में निकालैं और उस पानी को अच्छे से उबालै और उबलने के बाद आप पीपल के दो पत्ते ले लें उनको साफ कर लें साफ करने के बाद उनको आप हाथ के साथ करें और करश करने के बाद आप उनको उस पाने में डाल दें तो आप उसमें शैदना मिला कर थोड़ा सा नमक मिला लें अब इस पानी को आपको सुबा खाली पेट पिना है लगातार आप इसका सेवन करें दोस्तो वैसे तो पिपल के पत्तों के कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं यह बिल्कुल सेफ होते हैं लेकिन लगातार ज्यादा मात्रा में लेने से आपको इसके थोड़े बहुत साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं और इसके अलावा दोस्तों जो माताएं अपने बच्चों को दूद पिलाती हैं या फिर जो प्रेगनेट लेडी होती हैं उनको पीपल के पत्ते लेने से बचना चाहिए तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो अगर आपको यह जानकारी अच्छे लगे तो इसे लाइक करे करें शेयर करें और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज आप सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यक्त